हेलो गाइज, आप लोग का एक बार फिर से यूट्यूब चैनल onlinevikash पर स्वागत है। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि UGC NET June 2024 का एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने का क्या प्रोसेस है। तो आप लोग को मैं मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करने के लिए बताऊंगा कि किस तरह से एडमिट कार्ड मोबाइल फ़ोन में ही डाउनलोड कर सकते हैं UGC NET का। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल onlinevikash। जो लोग भी चैनल पे नए आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए, क्योंकि आप लोगों को सबसे पहले इस चैनल पे जॉब से रिलेटेड, कॉलेज से रिलेटेड, स्कूल से रिलेटेड अपडेट मिलता रहता है। अगर आप सबसे पहले अपडेट पाना चाहते हैं तो इतना करके रखिए। UGC NET का admit card download करने के लिए सबसे पहले क्रोम ब्राउजर के गूगल सर्च बार में चले जाना है और यहाँ पर सर्च बार में लिख देना है UGC NET करके। जैसा कि मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ UGC NET, कुछ इस तरह से लिख लेना है और सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च कीजिएगा तो नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से खुल करके आएगा। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे ऊपर में ही एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ है UGC NET। तो इसी लिंक पे टच कर देना है। तो जैसे ही टच कीजिएगा इस लिंक पे तो आप लोग के सामने नेक्स्ट पेज जो खुल करके आएगा वो UGC NET का ऑफिशियल वेबसाइट खुल करके आ जाता है यहाँ पर। और जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एडमिट कार्ड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, UGC NET June 2024, click here to download admit card. तो इसी में टच कर देना है। चलिए यहाँ पर मैं टच कर देता हूँ। टच करने के बाद नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से खुल करके आता है। तो देखिए यहाँ पर किस तरह से UGC NET का admit card download किया जाता है। उससे पहले देखिए कुछ वार्निंग दिया गया है, please check your photo, signature and bar code on your admit card. यानी कि आप लोगों को तीन चीज़ें यहाँ पर चेक कर लेना है admit card download करेंगे उसके बाद, क्या क्या, photo, signature and bar code. If either the photo, signature and bar code is missing, kindly re-download it. मतलब कि अगर मिसिंग है आपका एडमिट कार्ड में फोटो, सिग्नेचर या फिर बार कोड, तो उसको फिर से डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप लोगों को एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर डाल लेना है। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का डे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर टच करेंगे डे पे तो यहाँ पर डे देखने के लिए मिल जाएगा। तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का डे होगा वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का मंथ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर होगा। तो आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पर फिलहाल का जो भी ईयर है वो शो करेगा। तो यहाँ इस तरह से आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे होंगे कैप्चा दिया गया है, यानी सिक्योरिटी पिन दिया गया है, उसको यहाँ पर इंटर कर लेना है और सबमिट कर देना है। अगर डायरेक्ट आप लोग इस पेज में आना चाहते हैं और अपना admit card download करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ UGC NET admit card download link करके। तो वहाँ पर टच करके आप लोग इस पेज में डायरेक्ट आ करके अपना एप्लीकेशन नंबर डाल करके, डेट ऑफ बर्थ डाल करके, सिक्योरिटी पिन यहाँ पर इंटर करके सबमिट करके अपना admit card download कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से खुल करके आएगा, जो कि एडमिट कार्ड ही रहेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को एडमिट कार्ड देखने के लिए मिल जाएगा कुछ इस तरह से। आपका रोल नंबर देखने के लिए मिल जाएगा, नाम देखने के लिए मिल जाएगा, राइट साइड में फोटो सिग्नेचर भी देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर बार कोड भी देख लेना है। आप लोगों को मैं वार्निंग में दिखाया था क्या क्या कि बार कोड देख लेना है, आपका बार कोड आया हुआ है या नहीं, सिग्नेचर देख लेना है, फोटो आया हुआ है कि नहीं ये देख लेना है। और आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पर टेस्ट डिटेल देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आप लोगों को देखने के मिल जाएगा कि आपका सब्जेक्ट क्या है, किस डेट को है एग्जाम, शिफ्ट कौन सा है, कितना बजे से आपका एंट्री टाइम है, उसके बाद गेट क्लोजिंग टाइम क्या है, टाइम ऑफ टेस्ट क्या है, यानी कितना से कितना बजे तक होगा, टेस्ट सेंटर नंबर कितना है और नेम ऑफ टेस्ट सेंटर यानी कि जो भी आपका सेंटर दिया गया है उसका नाम क्या है, किस स्कूल में दिया गया है, और एड्रेस ऑफ टेस्ट सेंटर पूरा का पूरा एड्रेस दिया हुआ है कि कहाँ पर जो टेस्ट सेंटर है वो उसका एड्रेस दिया हुआ रहता है। उसके बाद यहाँ पर सिटी दिया हुआ है, उसके बाद यहाँ पर स्टेट दिया हुआ है। तो आप लोगों का भी सेम तरीके से admit card में दिया हुआ होगा, आप लोग देखिएगा। उसके बाद आप लोग नीचे आइएगा तो कुछ डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन देखिएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या है, देख पा रहे होंगे डिक्लेरेशन में आई मतलब अपना नाम, रेसिडेंस ऑफ आपका एड्रेस डाल देना है और यहाँ पे कुछ नहीं करना है। नीचे आइएगा तो कैंडिडेट फोटो यानी same as upload on application form, तो यहाँ पर आप लोगों को एक फ़ोटो चिपका देना है जो भी आप फॉर्म अप्लाई करने के टाइम दिए थे, यानी कि आपका admit card में जो फोटो शो करेगा उसी फोटो को यहाँ पर चिपका देना है। उसके बाद candidate left hand thumb impression ये भी आप लोगों को लगा लेना है, यानी कि बाएं हाथ का अंगूठा का निशान लगा लेना है। और यहाँ पे कैंडिडेट सिग्नेचर, लेकिन ये आपको एग्जाम हॉल के अंदर ही करना है, यानी कि जो भी एग्जामिनेशन का इन्विजिलेटर रहेगा तो उसके सामने ही आप लोगों को सिग्नेचर करना है। तो इस तरह से है। और नीचे आइएगा तो कुछ इंस्ट्रक्शन आप लोगों के लिए दिया हुआ है, तो इस इंस्ट्रक्शन को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसमें लिखा हुआ है कि क्या लेकर के जाना है, कौन सा आईडी लेकर के जाना है और कौन सा पेन लेकर के जाना है, क्योंकि आप सभी लोग जान रहे होंगे कि इस बार जो एग्ज़ाम हो रही है वो ऑफलाइन हो रही है, तो आप लोगों को जाहिर सी बात है कि पेन लेके जाना ही जाना होगा। तो यहाँ पर एक बार आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा कि क्या क्या लेकर के जाना है। वैसे मैं बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट जो कि पर्सनल देख पा रहे होंगे, ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल होना चाहिए, ठीक है, जो कि आर पार दिखता हो। Admit card download from NTA website ये होना चाहिए, admit card होना चाहिए जो कि ए फोर साइज पेपर में होना चाहिए, जो कि साफ साफ क्लियर दिखाई दे रहा हो। उसके बाद additional two passport size photo होना चाहिए और पेस्टिंग ऑन अटेंडेंस शीट, क्योंकि इसका जो फ़ोटो है उसको कहाँ पर चिपकाया जाएगा, अटेंडेंस शीट में भी चिपकाया जाएगा, इसीलिए आपके पास दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी होना चाहिए। ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, आधार कार्ड हो सकता है, आपका पैन कार्ड भी हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस है तो ड्राइविंग लाइसेंस भी चलेगा। कुछ इस तरह से आप लोगों को ले करके जाना है डॉक्यूमेंट। और नीचे में कुछ दिया हुआ है application declaration form non Aadhaar candidate के लिए, ठीक है, तो ये आप लोग देख लीजिएगा, नन आधार कैंडिडेट जो लोग भी होंगे वो ये फॉर्म भी भरेंगे, तो ये फॉर्म भी जो नन आधार कैंडिडेट होंगे तो वो ये फॉर्म लेकर के जाएंगे और भरेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों का admit card देखने के लिए मिल जाएगा। ये तो admit card खुल करके आया हुआ है, लेकिन डाउनलोड किस तरह से करना है देखिए, तो उसके लिए आप लोग देखेंगे फोटो के ऊपर में तो एक दिया हुआ है ऑप्शन प्रिंट का ऑप्शन, तो प्रिंट पे जैसे ही टच करेंगे तो पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग अपना admit card download कर सकते हैं। अगर आप लोगों को डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी परेशानी होती है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए किस तरह से UGC NET का admit card download किया जाता है। और जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। और आप लोगों को भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।